Hello friends, welcome to my YouTube channel SKG SAMANYA GYAN। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको Himachal Darpan के हर चैप्टर की वीडियोस टाइमली मिलते रहें। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, हम ए टू पे आए हैं अब। अ, Himachal प्रदेश का इतिहास, अ, इसको ए टू के साथ किया गया है और जितने भी इस प्राचीन इतिहास है, जब तक कि, अ, मुस्लिम आक्रमणकारी या भारत में या Himachal प्रदेश में जिन्होंने आक्रमण किया, तब तक हम इसको प्राचीन इतिहास के अंदर ही पढ़ेंगे। जैसा कि आप यहाँ ए टू के अंदर, अ, पहला जो टॉपिक है वो है टू पॉइंट वन प्रागैतिहासिक एवं वैदिक काल। तो Himachal में जो जो घटनाएं इस दौरान हुई है उसके बारे में हम इस, अ, जो वीडियो है उसमें पढ़ेंगे। सबसे पहले जैसे आप देख सकते हैं प्रागैतिहासिक काल, अ, प्री हिस्टोरिक Himachal. तो प्री हिस्टोरिक का मतलब है कि जब कोई भी लिखित लिपि का विकास नहीं हुआ था, ठीक है, इस समय मानव का कोई भी लिखित स्रोत हमें कहीं से भी प्राप्त नहीं होता। हमें सिर्फ जो आर्कियोलॉजिकल जो स्रोत हैं, सोर्सेज हैं, पुरातत्विक जो स्रोत हैं, उसके आधार पे ही हम किसी भी इतिहास का पता लगा सकते हैं। कोई भी लिखित प्रमाण नहीं मिलता। और इस प्रागैतिहासिक काल को हम पूरा पाषाण काल, जिसको पैलियोलिथिक एज भी कहा जाता है, तीस लाख साल से दस हजार बीसी तक का टाइम था। उसके बाद मध्य पाषाण काल दस हजार से लेकर चार हजार बीसी है, एक हजार गलती से लिखा हुआ है, अ, इसको हम मीजोलिथिक पीरियड भी कहते हैं। और नव पाषाण काल सात हजार बीसी से एक हजार बीसी के बीच में, इसको नियोलिथिक पीरियड भी कहा जाता है। तो ये पीरियड जो है ये प्रागैतिहासिक काल के बीच में, अ, आते हैं। उसके बाद आता है प्रोटो हिस्टोरिक पीरियड, आद्य ऐतिहासिक काल। ये वो टाइम है जबकि लिखित स्रोत तो थे, लिपियां तो थी, लेकिन उनको पढ़ा नहीं जा सका। जैसे सिंधु घाटी सभ्यता, हड़प्पा की जो लिपि है, हड़प्पा सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि है उस, उसको अभी तक पढ़ा नहीं जा सका। तो ये दो पीरियड हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं प्रागैतिहासिक काल में जो हमारा तीस लाख साल से दस हजार बीसी तक पूरा पाषाण काल है, उसके स्रोतों के बारे में। पैलियोलिथिक एज की बात कर रहे हैं हम, दस तीस लाख साल से दस हजार बीसी। इसमें तीन चरणों में इसको डिवाइड किया गया, लेकिन हम वो नहीं पढ़ेंगे। इसके स्रोत कहाँ कहाँ मिले हैं हमें। सबसे पहले हम बात करते हैं नाइनटीन फिफ्टी वन, सतलुज की जो सहायक नदी सिरसा है उसके राइट साइड में, दाईं तरफ नालागढ़ में ओलाफ प्रूफर ने पत्थर से बने औजार जैसे खुरपे आदि प्राप्त हुए थे, ये पैलियोलिथिक एज के। इसके बाद हमें बीबी लाल उन्नीस सौ पचपन में बीबी लाल ने गुलेल, दहरा और ढलियारा और कांगड़ा में जो आदि सोहन प्रकार के, आदि सोहन, सोहन घाटी जो है वो पाकिस्तान में थी, तो आदि सोहन प्रकार के जो थे वो बहत्तर जो पत्थर के उपकरण हैं वो प्राप्त किए। जिन इन पत्थर के उप-, उपकरणों में चॉपर था, जो हैंड एक्स जिसको हस्त कुठारे भी कहा जाता है, वेदनी, बोरर जो है, ये सारी चीज़ें जो है मिली थी। इसके अलावा जीसी महापात्रा ने भी सिरसा नदी घाटी और कांगड़ा में उत्तर पाषाण काल जो है तीस लाख से चार लाख साल के आसपास का है, अपर पैलियोलिथिक एज की बात की गई है, उसमें पत्थर से बने औजार के अवशेष प्राप्त किए थे। सिरमौर की जो मारकंडा नदी है, जहाँ सुकेती फॉसिल पार्क भी है, 1974 में वहाँ पे पैलियोलिथिक एज के आपको अवशेष जो हैं वो प्राप्त हुए हैं। इसके बाद हम चलते हैं मीजोलिथिक और नियोलिथिक पीरियड की बात करते हैं, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। भारत में ये दस हज़ार बीसी से एक हज़ार बीसी ऐसा माना जाता है कि ये पीरियड जो है ना दस हज़ार बीसी, जबकि यूरोप में इसका टाइम पीरियड थोड़ा सा अलग है। ये स्थायी कृषि शुरू हो गई थी इस दौरान और सभ्यताओं का उद्गम हो गया था, चाहे वो मिस्र की सभ्यता हो, चाहे वो सिंधु घाटी की सभ्यता हो, तो ये सारी सभ्यताएं यहाँ पे आ गई थी। इसके अवशेष जो है रोपड़ में मिले हमें, कोटला निहंग में नियोलिथिक पीरियड नव पाषाण युग के प्रमाण मिले हैं। इसके अलावा सरस्वती यमुना नदी की जो तलहटियाँ हैं उसमें भी हमें बुरे रंग के चित्र, मिट्टी के बर्तन वगैरह जो हैं वो मिले हैं। इसके बाद हम आद्य ऐतिहासिक काल, जिसमें हम कहते हैं कि लिपि तो थी परंतु उसको पढ़ा नहीं जा सका था, सिंधु घाटी सभ्यता। तो सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान कौन कौन से निवासी जो थे वो HIMACHAL में थे। सबसे पहले हम बात करते हैं कोल, ये HIMACHAL के सबसे पुराने निवासी हैं, ठीक है। नियोलिथिक जो पीरियड, जो संस्कृति थी उसकी नींव इन्होंने डाली थी। पश्चिमी हिमालय जो है, वेस्टर्न हिमालयाज में कोली, हाली, डूम, चनाल, बाडी आदि लोग जो हैं वो इसी जनजाति को, जो ये जाति है कोल जाति, इसी को रिप्रेजेंट करते हैं वर्तमान में। कोल जाति का HIMACHAL में बसने का पता जो है हमें कुमाऊं के चंदेश्वर घाटी की चट्टानों से भी मिलता है, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला आता है किरात। किरात एक तरह से मंगोलाइड प्रजाति के लोग हैं ये, और ये HIMACHAL में आने वाली दूसरी जाति है। कई बार ये क्वेश्चन पूछते भी हैं। ऋषि वशिष्ठ जो थे उन्हें शिष्ण देव कहते थे, लिंग देवता की पूजा करते थे ये लोग, तो इसलिए इनका नाम उन्होंने शिष्ण देव रखा था। महाभारत में भी किरातों का वर्णन किया गया है और उन्हें हिमालय का निवासी बताया गया है। जो महाभारत का वन पर्व है अध्याय 140, उसमें इनके निवास का वर्णन मिलता है हिमालय के आसपास। किरातों को पहाड़ी तलहटी से ऊंचे पर्वत की तरफ भगाने वाले लोग जो थे वो खश थे। तो किरातों को जो ऊंचे पर्वतों की तरफ किसने भगाया था? खशों ने भगाया था। मनु ने भी किरातों का वर्णन किया और कालिदास का जो रघुवंश है उसमें किन्नरों का या जो किरात हैं उनका वर्णन मिलता है। इसके बाद आती है नाग जाति। नाग जाति का हिमालय की पहाड़ियों में, HIMACHAL की पहाड़ियों में बसने का पता लगता है। बहुत सारे ऐसे मंदिर हैं, जैसे मंडी का पंचवक्त्र मंदिर शिव मंदिर है, उसमें नाग की दस फुट ऊंची मूर्तियां हैं। हड़प्पा सभ्यता की जो मोहरें हैं मिली थी उसमें भी नाग देवता को दिखाया गया है। महाभारत में भी अर्जुन ने नाग, जो नाग कन्या थी उलोपी, राजा वासुकी की बेटी, उससे गंधर्व विवाह किया था। वासुकी नाग की पूजा कई जगह की जाती है, आप अभी भी देख सकते हैं खजियार के आसपास, चंबा में, कुल्लू है, यहाँ पर तक्षक नाग ने हिमालय में अपना नागराज्य स्थापित किया था। तो नाग जाति का भी काफी हमें जो वर्णन है वो मिलता है। इसके अलावा खश, अगर हम खशों की बात करें तो आर्यों की जो तीसरी शाखा थी कई शाखाओं में आर्य जो थे वो मध्य एशिया से अलग अलग दिशा में बढ़े थे। जो जो तीसरी शाखा थी वो कश्मीर की तरफ को बढ़ी थी, ईरान होते हुए और कश्मीर होते हुए वो पूरे हिमालय में आ गई, फैल गई थी और यही खश जाति कहलाई। ठीक है, रोहडू क्षेत्र के खशदार में खशखंडी नामक गांव में इनके निवास का पता लगता है। खशों ने नाग जाति को हराया और उसी उपलक्ष्य में भुंडा उत्सव जो है वो मनाया जाता है। और आपको पता ही है भुंडा उत्सव में जो बेड़ा जाति के लोग हैं, जिन नाग जाति वंश का वंशज समझा जाता था, उनके एक परिवार की व्यक्ति की बलि इस भुंडा उत्सव में दी जाती थी। अब तो नहीं दी जाती, अब तो सिर्फ ये एक तरह से प्रतीक के तौर पे ही मनाया जाता है। खशों द्वारा निर्मंड में मनाई जाने वाली बूढ़ी जो दिवाली है वो भी इसी आदम जाति के ऊपर जो है नाग जाति के ऊपर विजय का प्रतीक के रूप में मनाई जाती है। खश नाग युद्ध का मंचन होता है इसमें। खश जाति से जो एक नई जाति निकली कुनैत या कुलिंद, वो खशिया के नाम से प्रसिद्ध हुए। महाभारत में इनका बार बार उल्लेख मिलता है और इन्होंने कौरवों की तरफ से महाभारत का युद्ध भी लड़ा था। वायु पुराण और विष्णु पुराण में खशों का वर्णन मिलता है। इन्हीं खश लोगों ने के सरदार जो है बाद में छोटे छोटे जो राज्य संघ बन गए थे, जिन्हें ममाना कहा जाता है, उसमें बढ़ गए थे। ठीक है, खशों में बहुपति प्रथा पाई जाती थी और पांडवों ने भी इन्हीं से ही वनवास के दौरान बहुपति प्रथा जो थी वो उधार ली थी। इसके बाद हम कुछ देवताओं की बात करते हैं, प्राचीन देवता, जिसमें सबसे पहले हम शिव जी की बात करते हैं। तो HIMACHAL के तो जो आदि निवासी है वो शिव जी की उपासना के प्रमाण तो हमें पहले से मिलते हैं, जैसे मणि महेश है, किन्नर कैलाश है, महासु देवता है। तो ये सारे जो है वो शिव जी के, और सबसे पुराना धर्म है HIMACHAL का शैव धर्म। पशुपति देवता की पूजा के प्रमाण तो हमें सिंधु घाटी सभ्यता में भी मिले हैं। अगर शक्ति की बात की जाए, शक्ति पूजा की बात की जाए तो बहुत सारे आपको पता ही है शक्तिपीठ HIMACHAL में स्थित हैं। इक्यावन बावन शक्तिपीठों में से कई सारे शक्तिपीठ हैं। दुर्गा, काली, पार्वती, अम्बा आदि नामों से जो है वो शक्ति की पूजा की जाती है। यहाँ पे छतराड़ी में, चंबा के छतराड़ी में जो है वो शक्ति देवी का मंदिर है, भरमौर में लक्षणा देवी का मंदिर है, ब्रजेश्वरी देवी कांगड़ा में है, ज्वालामुखी है, हिडिम्बा देवी का कुल्लू में मंदिर है, नैना देवी का बिलासपुर में मंदिर है, हाटेश्वरी में हाटकोट हाटकोटी में हाटेश्वरी देवी का मंदिर है और भीमा काली टेम्पल जो है वो शिमला के सराहन में है। तो ये सारे प्रमाण जो है वो शक्ति उपासना के प्रमाण हमें मिलते हैं। इसके अलावा नाग देवता की बात करें तो उसके भी बहुत सारे जो मंदिर हैं वो यहाँ पर HIMACHAL में हैं। इसके अलावा हम आर्यों की बात करें तो आर्यों की जो एक शाखा थी वो मध्य एशिया से होते हुए, ईरान होते हुए भारत में उन्होंने प्रवेश किया और इनको हम वैदिक आर्य बोला, बोलते हैं। और ये सब कुछ अपना, चाहे वो पशु थे, देवता थे, अपने सारे घर का गृहस्थी का सामान लेके, और सबसे पहले सप्त सिंधु प्रदेश जो पाकिस्तान और भारत का जो पंजाब वाला एरिया है वहाँ पे बढ़े। और लगभग इस एरिया में उन्होंने उनको बसने में लगभग 400 साल का टाइम लगा। और सबसे पहले इनका सामना जो थी, यहाँ के जो प्राचीन निवासी थे, कोल, किरात, नाग जाति के लोगों से आर्यों का सामना हुआ। और एक युद्ध जो बहुत फेमस है, जिसके ऊपर बहुत बार सवाल भी आता है, सांबर दिवोदास युद्ध। तो जो दस्युओं का राजा था सांबर, वो लगभग यमुना और व्यास के बीच की पहाड़ियों पे जो था वो राज करता था और उसके पास निन्यानवे के आसपास किले थे। और ऋग्वेद के अनुसार जो दस्यु राजा सांबर और आर्य के जो राजा दिवोदास था, उनके बीच चालीस साल तक युद्ध चला। और अंत में जो आर्यों का राजा दिवोदास था, उसने उद्ब्रज नामक स्थान पर सांबर का वध कर दिया। ठीक है, और आर्यों ने फिर कोल, किरात, नागों को जो है वो निचली घाटियों से खदेड़ कर जो ऊंची पहाड़ियों की तरफ को जाने पे बात कर दिया और निचली जो घाटियों में खुद अपना कब्जा कर लिया। और ऐसा कहा जाता है कि जो जो ऋषि भारद्वाज है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बार पूछा है, वो आर्य राजा दिवोदास का मुख्य सलाहकार था। तो ये क्वेश्चन बहुत बार आया, तो ये इंपॉर्टेंट भी है। खश और आर्य लगभग एक जैसी हैं ये। खशों को भी आर्यों ने दुर्गम पहाड़ियों में की ओर खदेड़ भी दिया था और कई खश तो आर्यों में विलीन भी हो गए थे। ठीक है, इसके बाद हम वैदिक काल की बात करते हैं। ये हमारा कुछ जो है आर्यों के आने के बाद फिर भारत में जो है वो और HIMACHAL में भी वैदिक काल शुरू हो जाता है। अगर हम वैदिक आर्यों की बात, उसका सबसे ज़्यादा शक्तिशाली राजा था ययाति, जो सरस्वती नदी के आसपास जो था वो, क्योंकि इसका उद्गम जो है वो सिरमौर के आसपास कहा जाता है, सरस्वती नदी का जो कोल्लर और नाहन के आसपास का एरिया है वहाँ से, तो वहाँ पे ये राज करता था ययाति, और उसका पुत्र जो था वो पुरु इस राज्य का शासक बना। अगर हम दशराग युद्ध की बात करें, बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, बहुत बार क्वेश्चन आया भी है। ऋग्वेद के अनुसार दिवोदास का जो बेटा था सुदास, उसकी जो युद्ध हुआ था वो दस आर्य राजाओं तथा अन्य राज्यों, मतलब ये साथ दोनों मिल गए थे, दस राजाओं के साथ उनका युद्ध हुआ था और इतिहास में इसको दस राग युद्ध कहा जाता है। सुदास की सेना का जो नेतृत्व कर रहे थे वो थे उनके मंत्री और गुरु वशिष्ठ कर रहे थे, जबकि जो दस आर्य राजाओं या अनार्य राजाओं का जो नेतृत्व कर रहे थे वो विश्वामित्र। तो एक तरह से ये वशिष्ठ और विश्वामित्र के बीच का युद्ध था, जिसको हम सुदास और दस आर्य राजाओं के बीच का युद्ध कहते हैं। इसमें अंत में जो थी सुदास की सेना ने इस दस राजाओं, जो पूर्व राज्य के दस राजा थे, उनकी सेना को पराजित किया। और इसके बाद सुदास जो था वो ऋग्वैदिक काल में सबसे ज़्यादा शक्तिशाली जो राजा था वो बन गया था। और ये जो युद्ध हुआ था दशराग युद्ध, ये किस नदी के किनारे हुआ था? ये हुआ था रावी नदी के किनारे। अगर हम ऋषियों की बात करें, वैदिक समय में कौन कौन से ऋषि थे, जैसे आपको मंडी का पता ही है, मंडी में मांडव्य ऋषि थे, बिलासपुर में जो थे वो व्यास ऋषि थे, निर्मंड में परशुराम, मनाली में मनु ऋषि, कुल्लू घाटी के मणिकरण के पास वशिष्ठ कुंड है और जिसको हम जो ऋषि वशिष्ठ से उससे जोड़ सकते हैं। तो ये कुछ हमारे फेमस ऋषि थे, उनमें कुछ कुछ के बारे में तो हम अभी जो है वो पढ़ेंगे। पेज नंबर चार पे आ गए हैं। कुछ खास ऋषि जो है खासतौर पे जमदग्नि और उनके पुत्र परशुराम के बारे में पढ़ते हैं। जमदग्नि ऋषि को जामलू देवता कहा जाता था और मनाला गांव में इनकी पूजा की जाती थी। जमदग्नि ऋषि जिस स्थान पे निवास करते थे वो सिरमौर में जामू का टिब्बा कहलाया। आपको शायद रेणुका मेला के बारे में पता है, तो जामू के टिब्बा से और रेणुका तक की जो शोभा यात्रा भी निकाली जाती है और ये सिरमौर के रेणुका के पास स्थित है। और जमदग्नि ऋषि की पत्नी थी रेणुका और जमदग्नि ऋषि के पुत्र थे परशुराम, जिनका मंदिर भी है रेणुका झील के पास। अगस्त्य और गौतम ऋषि भी रेणुका के आसपास रहा करते थे आश्रम में, लेकिन बाद में वो अन्य स्थान पे चले गए। अगर हम ऋषि परशुराम की बात करें तो वैदिक आर्य राजा जो राजा सहस्त्रार्जुन अर्जुन थे, जिसको कृतवीर भी कहा जाता था, जब वो रेणुका पहुंचे तो जमदग्नि ऋषि ने उनका बहुत अच्छा स्वागत किया। परंतु सहस्त्रार्जुन ने जमदग्नि ऋषि से कामधेनु गाय मांगी, जिसे ऋषि ने देने से मन, मना कर दिया, क्योंकि वो ये कह रहे थे कि भाई ये किसी और की अमानत है। जिससे क्रोधित होकर जमदग्नि ऋषि के आश्रम को जो था वो सहस्त्रार्जुन ने नष्ट कर दिया और उनकी गायों को लूट कर ले गया। परशुराम ने जो लोकल राजा थे उनके साथ मिलकर सहस्त्रार्जुन पे अटैक किया और उसका वध कर दिया आक्रमण करके। सहस्त्रार्जुन के पुत्रों ने जमदग्नि ऋषि की हत्या कर दी। इससे परशुराम भड़क गए और उन्होंने सभी क्षत्रियों पर आक्रमण किया और उनका वध किया। अगर हम महाभारत काल की बात करें तो महाभारत काल में चार प्रमुख जनपद हुआ करते थे। ऋग्वेद में जो था वो HIMACHAL को हिमवंत कहा गया है और आपको जैसे पता ही है महाभारत काल में पांडवों का जो अज्ञातवास था वो HIMACHAL की ऊपरी पहाड़ियों में किन्नौर महासू के एरिए में ही व्यतीत हुआ था। भीम ने कुल्लू की जो कुल देवी है हिडिंबा से विवाह किया था, ये आपको पता ही है। त्रिगर्त राजा जो सुशर्मा है उन्होंने महाभारत के युद्ध में कौरवों की ओर से लड़े थे। कश्मीर, औदुम्बर और त्रिगर्त के शासक युधिष्ठिर को कर देते थे। कुलिंद रियासत में पांडवों की अधीनता को स्वीकार किया था। महाभारत के टाइम में चार जनपद थे, त्रिगर्त, औदुम्बर, कुलिंद और कुलूत का वर्णन हमें मिलता है। अगर हम इन चार के बारे में पढ़ें जरा तो ये देखते हैं। सबसे पहले हम औदुम्बर की बात करते हैं। कांगड़ा के आसपास का इलाका है औदुम्बर। महाभारत के अनुसार औदुम्बर जो थे वो विश्वामित्र के वंशज थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन कई बार आया भी है और ये कौशिक गोत्र से संबंधित है। तो कौशिक गोत्र औदुम्बर, औदुम्बर राज्य के सिक्के जो है वो हमें कांगड़ा, पठानकोट, ज्वालामुखी, गुरदासपुर, होशियारपुर के आसपास मिलते हैं। किसकी पूजा करते हैं ये लोग? शिव की पूजा करते थे। पाणिनि का जो गणपथ है उसमें भी औदुम्बर जाति का विवरण मिलता है। औदुम्बर के जो वृक्ष थे यहाँ बहुत ज़्यादा संख्या में पाए जाते थे, इसलिए भी इसको जनपद को जो था वो औदुम्बर के नाम से जाना जाता था। ब्राह्मी और जो खरोष्ठी लिपि के जो सिक्के हैं औदुम्बरों के सिक्के, उसमें महादेवसा का वर्णन मिलता है, जिस जो महादेव के प्रतीक के रूप में हम जिसको कह सकते हैं। और सिक्कों पे त्रिशूल भी खुदा हुआ है, वो भी एक तरह से महादेव के प्रतीक के रूप में है। औदुम्बर ने चांदी और तांबे के सिक्के चलाए थे। ये ज़्यादातर जो जो ये औदुम्बर लोग थे, ये शिव भक्त थे, एक तरह से भेड़ पालक थे और चंबा के जो गद्दी जनजाति है उनसे हम इसको को रिलेट कर सकते हैं, इनका संबंध जो है। इसके बाद बात करते हैं त्रिगर्त की। त्रिगर्त जो जनपद है उसकी स्थापना भूमिचंद ने की थी और उसकी जो 231वीं पीढ़ी का जो राजा था वो था सुशर्मा, जिसने महाभारत के युद्ध में कौरवों की सहायता की थी। सुशर्मा ने पांडवों को अज्ञातवास में शरण देने वाला जो राजा था मत्स्य राजा विराट, खासतौर पर हाटकोटी शिमला के आसपास का था वो, जो उसका पड़ोसी राजा उस पर अटैक किया था। त्रिगर्त रावी व्यास सतलुज के बीच के भाग को कहा जाता है त्रिगर्त। तीन नदियों के बीच का, रावी, व्यास और सतलुज, इन तीन नदियों के बीच के हिस्से को त्रिगर्त कहा जाता है। सुशर्मा ने कांगड़ा का किला बनाया जिस और नागरकोट को अपनी राजधानी बनाया। कनिष्क ने छह राज्यों के समूह को त्रिगर्त कहा था और ये छह राज्य के समूह कौन से थे? कौरव शक्ति, जलमनी, जानकी, ब्रह्मगुप्त, दंडकी और कंदोप्रथा। ये त्रिगर्त के छह हिस्से थे। पाणिनि ने त्रिगर्त को आयुध जीवी संघ कहा है, जिसका अर्थ है युद्ध के सहारे जीने वाले लोग। त्रिगर्त का उल्लेख पाणिनि के अष्टाध्यायी, कर्णन कल्हण के राजतरंगिणी, विष्णु पुराण, बृहत संहिता और महाभारत के द्रोण पर्व में भी मिलता है। इसके बाद हम बात करते हैं कुल्लू। कुलूत जो राज्य है वो व्यास नदी के ऊपरी इलाके में था, जिसका विवरण महाभारत, रामायण, बृहत संहिता, मार्कंडेय पुराण, मुद्रा राक्षस, मत्स्य पुराण में मिलता है। इसकी जो प्राचीन राजधानी थी वो नगर थी और ये कहाँ, इसका विवरण हमें पाणिनि के कतरा कत्रयादि गंगा में मिलता है। तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। कुल्लू घाटी का जो राजा था वो विरियास था और 1000 ईस्वी के आसपास उसके सबसे पुराने सिक्के मिले हैं जो प्राकृत और खरोष्ठी भाषा में लिखे गए हैं। कुलूत रियासत की स्थापना जो की थी वो विहंग मणिपाल ने की थी और वो प्रयागराज यानी इलाहाबाद से आया था। कुलिंद, अगर हम राज की बात, चौथा जो जनपद है उसकी बात करें तो वो महाभारत में कुलिंद पर जो था वो अर्जुन ने विजय प्राप्त की थी। यमुना के बीच की भूमि थी, आमतौर पर सिरमौर, शिमला, अंबाला, सहारनपुर के आसपास का क्षेत्र था। वर्तमान में इसको कुनैत या कनैत का संबंध भी कुलिंद से माना जाता है। कुलिंदों के जो सिक्के मिले हैं उस पर किस राजा की नाम खुदा हुआ है, वो अमोघ भूति। यमुना नदी का पौराणिक नाम जो है वो कालिंदी है, तो ऐसा भी माना जाता है कि जो यमुना नदी के आसपास के क्षेत्र हैं उसको भी कुलिंद कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पर बहेड़ा कुलिंद जो है उसके बहुत सारे पेड़ मिलते हैं, उसकी बहुतायत के कारण भी हो सकता है इस जनपद का नाम जो है वो कुलिंद पड़ा हो। महाभारत में अर्जुन ने कुलिंद पर विजय प्राप्त की थी। कुलिंद के राजा सुबाहु ने राजसूय यज्ञ में युधिष्ठिर को उपहार वगैरह जो है वो भेंट किए थे। कुलिंदों की दूसरी शताब्दी में भगवत चत्रेश्वर महात्मन वाली मुद्रा मुद्रा जो है वो प्राप्त हुई है। कुलिंदों की गणतंत्रीय शासन प्रणाली थी। कुलिंदों ने पंजाब के योद्धाओं और अर्जुनायन के साथ मिलकर कुषाणों को जो है वो भगाने में सफलता जो है वो प्राप्त की थी। कुषाण वंश के जो राजा थे।
क्योंकि काफ़ी बड़ा चैप्टर है ये A2.1। इसके प्रश्न उत्तर और जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं वो हम अगले उसमें करेंगे।